तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि अंकल ताई और अंकल न्यू दोनों ही यू हाओ का टेस्ट लेने के लिए और उसकी पार को चेक करने के लिए उसे हाओ त्यान माउंटेन पीक की तरफ़ ले आए थे, जहाँ यू हाओ को टेस्ट के तौर पर अभी अंकल ताई को उनकी जगह से हिलाना था। इसके लिए वो पहले अपने कई सारे अटैक्स करता है, जो कि किसी काम नहीं आते, लेकिन अब बाद में वो आइस गॉडेस की स्पेशल टेक्निक का इस्तेमाल करता है। आइस गॉडेस के पास वैसे तो चार तरह की स्पेशल टेक्निक्स हैं, लेकिन फोर्थ वाली उसे याद नहीं है। इस वजह से उसने यहाँ अपनी बाकी तीनों टेक्निक का ही इस्तेमाल किया था। वो टेक्निक इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि यहाँ अंकल ताई के स्पिरिट बीस्ट अमिक को आकर आइस गॉडेस के अटैक को रोकना पड़ता है। हालाँकि वो भी उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी को नहीं रोक पाता और बाद में यू हाओ अंकल ताई को उनकी जगह से हिलाने में कामयाब हो जाता है, जिसे यू हाओ इस टेस्ट में पास हो चुका था। अब आगे तो अब इस पार्ट की शुरुआत में यू हाओ अपने कमरे में बैठा हुआ था, तभी वहाँ पर वैंग डोंग भागते हुए आता है। असल में उसने नई सोल रिंग ढूंढ ली है। वो आकर बताता है कि वो जिस चीज़ के लिए गया था उसमें वो कामयाब हो गया। अब जैसे ही वो यहाँ पर आकर बैठा है तो यू हाओ उससे पूछता है कि उसे किस तरह की सोल स्किल मिली, जिस पर वैंग डोंग कहता है कि नहीं, मैं तुम्हें अभी कुछ भी नहीं बताऊँगा। तुम जब सन एंड मून अकेडमी से वापस लौट कर आओगे उसके बाद मैं तुम्हें अपनी नई टेक्निक्स दिखाऊँगा। अब यू हाओ कहता है कि चलो कोई बात नहीं, मेरे पास भी तुम्हें बताने के लिए कुछ था, पर अब तुम भी सीक्रेट रखना चाहते हो तो मैं भी वो तुम्हें अभी कुछ नहीं बताऊँगा, और जब तुम मुझे अपनी सोल स्किल के बारे में बताओगे तभी मैं मेरे सीक्रेट के बारे में तुम्हें बताऊँगा। अब वैंग डोंग को तो सस्पेंस में रहना बिल्कुल पसंद नहीं है, इस वजह से वो थोड़ा गुस्सा हो गया था। पर यू हाओ कहता है कि चिंता मत करो, मैं इस चीज को सस्पेंस नहीं रखने वाला। और इसके बाद यू हाओ आइस गॉडेस को वहाँ बाहर बुलाता है। अब आइस गॉडेस के बाहर आते ही वैंग डोंग उसे देखकर बहुत ज्यादा हैरान था। वो कहता है कि ये क्यूट छोटी बच्ची कौन है। वैसे अभी आइस गॉडेस यहाँ वैंग डोंग से डरकर थोड़ा छुप रही थी, लेकिन वैंग डोंग उसे अपने पास लाने के लिए अपनी दोनों हाथ बंद करता है। अभी उसके हाथ से निकलती रोशनी को देखकर आइस गॉडेस उसके पास चली जाती है और तभी वैंग डोंग हाथ खोलता है और छोटी-छोटी बटरफ्लाईज वहाँ आइस गॉडेस के आसपास आ जाती हैं। इससे आइस गॉडेस बहुत खुश हो गई थी और उसे बहुत मजा भी आ रहा था। जो चीज देखकर यू हाओ कहने लगता है कि अब शायद तुम्हें तुम्हारे पापा के पास नहीं आना। उसकी ये बात सुनकर वैंग डोंग हैरान हो जाता है और खड़े होते हुए कहता है कि ये तुम क्या कह रहे हो, क्या ये बच्ची तुम्हारी है? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? इस पर यू हाओ कहता है कि ये बहुत लंबी स्टोरी है। वैसे तभी वहाँ बाहर हम देखते हैं कि अभी पूरा ह्याओ त्यान सेक्ट हिल रहा था, बिल्कुल वैसे जैसे वहाँ अर्थक्वेक आ रहा हो। लेकिन इसका रीजन अर्थक्वेक नहीं है, बल्कि असल में वहाँ दूसरी तरफ अंकल ताई इस वक्त अपना गुस्सा शांत कर रही हैं। अभी जब वो अपनी एनर्जी रिलीज कर रहे थे तभी अंकल न्यू वहाँ पर आते हैं। वो कहते हैं कि शायद भाई अभी तक तुम्हारा गुस्सा शांत नहीं हुआ, तुम अभी भी यू हाओ और आइस गॉडेस से हारने की वजह से गुस्सा हो। इस पर अंकल ताई कहते हैं कि नहीं, अब वो बात मैं भुला चुका हूँ, पर अंकल न्यू कह रहे थे कि मुझे तो ऐसा नहीं लगता। वैसे अब सीन चेंज होकर फिर से यहाँ यू हाओ और वैंग तोंग के पास आता है। यू हाओ ने अभी वैंग तोंग को सारी बात बता दी थी, जो जानकर वैंग तोंग कहता है कि कमाल है, नॉर्दर्न रीजन के थ्री किंग्स में से एक किंग की स्पिरिचुअल सोल तुम्हारे पास है, ये कितनी बड़ी बात है। इस पर यू हाओ कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, लेकिन अभी तक आइस गॉडेस के पास अपनी पूरी पार्स नहीं आई है, मुझे उसे उसकी पूरी पार्स दिलाने में अभी बहुत समय लगेगा। इस पर वैंग तोंग कहता है कि तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं, हम सब तुम्हारे साथ हैं और जल्द ही आइस गॉडेस अपनी पुरानी पार्ट्स फिर से पालेगी। वैसे अब यू हाओ और वैंग तोंग को वापस अपनी अपनी एकेडमी की तरफ निकलना था, इसलिए अभी वो यहाँ अंकल ताई और अंकल न्यू को बाय कहने के लिए आए थे। उन्होंने ऑलरेडी अपने सामान पैक कर लिए हैं। जाने से पहले अंकल ताई यहाँ वैंग तोंग को एक बैग देते हैं जिसमें कुछ रखा हुआ था और फिर वो उसे हग करते हुए उसे अपना ख्याल रखने को कहते हैं और फिर वैंग तोंग वहाँ से आगे बढ़ जाता है। वो यहाँ पीछे मुड़कर भी नहीं देखता और चला जाता है। ये देखकर यू हाओ थोड़ा हैरान था, पर फिर वो भी तुरंत अंकल ताई और अंकल न्यू को गुड बाय कहते हुए वहाँ वैंग तोंग के पीछे चला गया था। अभी उन्हें चलते चलते शाम हो चुकी है, लेकिन हाओ तैन सेक्ट से निकलने के बाद वैंग तोंग ने एक शब्द भी नहीं बोला है। इसलिए यू हाओ सोच रहा था कि आखिर वैंग तोंग इतना चुप क्यों है, पर यू हाओ भी कुछ नहीं कहता। वैसे अब तभी अचानक वैंग तोंग रुक जाता है क्योंकि यहाँ से उन दोनों को ही अलग अलग रास्ते पर जाना था। वो कहता है कि अब तुम सन एंड मून एकेडमी की तरफ निकलो और मैं श्रेक एकेडमी की तरफ निकलता हूँ। जिसके बाद सबसे पहले वैंग तोंग वहाँ से आगे बढ़ता है, लेकिन अब फिर वो फिर से अचानक ही वहाँ रुकते हुए कहता है कि मैं श्रेक एकेडमी में तुम्हारे वापस लौटने का इंतजार करूंगा, मैं तुम्हें अपनी एल्डर सिस्टर से भी मिलवाऊंगा। ये सुनकर यू हाओ थोड़ा सा हैरान था क्योंकि उसे ये चीज समझ नहीं आती, पर फिर इसके बाद अब वो भी गुड बाय कहकर वहाँ से चला जाता है। वैसे यहाँ पर वैंग तोंग अभी अंकल ताई की कही हुई बात याद कर रहा था। जब उन्होंने वो बैग उसे दिया था तब उन्होंने बताया था कि उन्होंने यू हाओ का टेस्ट लिया था और यू हाओ उस टेस्ट में पास हो गया। साथ ही तब वो वैंग तोंग से बोले थे कि तुमने सच में बहुत अच्छा दोस्त बनाया है। वैसे इसी बात की वजह से शर्माते हुए वैंग तोंग ने पीछे मुड़कर नहीं देखा था और साथ ही अभी इसी बात को याद करते हुए वैंग तोंग चिल्लाता है कि तुम बहुत बड़े बेवकूफ हो। और उसी समय वहाँ दूसरी तरफ यू हाओ के सर पर एक एप्पल गिरता है, जिसे देखकर वो कहता है कि शायद कोई मुझे याद कर रहा है, पर ना जाने वो कौन होगा। हालांकि इसके बाद अब अगले सीन में वो सन एंड मून एकेडमी पहुंच चुका था। यहाँ से उसके वापस श्रेक एकेडमी लौटने तक का टाइम बहुत स्पीड से चलने लगता है। मतलब सीन यहाँ से जल्दी जल्दी शिफ्ट होते हुए दिखाए जाते हैं। यहाँ पर सीजन बहुत जल्दी जल्दी चेंज होते जा रहे थे और यू हाओ की प्रोग्रेस भी बढ़ती जा रही थी क्योंकि यू हाओ ने अपनी पढ़ाई को कुछ ज्यादा ही सीरियस ले लिया था। वो जिस जगह पर अभी रुका हुआ है वहाँ वो बहुत कम आता जाता है क्योंकि वो अपनी क्लास में ही ज्यादातर नए नए सोल गाइडिंग टूल्स पैटर्न बनाते हुए सो जाता है। ये चीज देखकर उसके टीचर भी बहुत ज्यादा हैरान है, लेकिन वो भी उसका ख्याल रखते हैं। यहाँ तक कि कुछ ही महीनों में यू हाओ ने इतनी प्रोग्रेस कर ली है कि सन एंड मून एकेडमी के स्टूडेंट्स खुद उससे हेल्प लेने के लिए आते हैं।
अब यहाँ सन एंड मून एकेडमी में यू हाओ और तात्सु का टाइम पूरा हो चुका है, उन्हें वापस श्रेक एकेडमी की तरफ लौटना है। यू हाओ अभी अपने कपड़े वगैरह पैक कर रहा था। वो कह रहा था कि टाइम कितनी जल्दी बीत गया, मुझे यहाँ पर करीबन ढाई साल बीत चुका है। अब तक तो श्रेक एकेडमी में कितना कुछ बदल चुका होगा, लेकिन वो सबको देखने के लिए भी बहुत एक्साइटेड था। हालांकि उसे यहाँ से अगले दिन वापस लौटना है और अभी वो फिर से पूरी सन एंड मून एकेडमी को देखना चाहता है, इसलिए वो वहाँ से बाहर चला जाता है। अभी वो एकेडमी में ही घूम रहा था कि तभी उसे जियूशन दिखता है। ये वही लड़का है जिसके साथ यू हाओ की स्पॉट फाइट हुई थी। अभी जियूशन कहता है कि क्या तुम एकेडमी की ड्रेस में ही यहाँ से जाने वाले हो, जिस पर यू हाओ कहता है कि मैं आज नहीं जा रहा, मैं कल यहाँ से जाऊंगा। अब जियूशन बोलता है कि जैसे तुम्हारी मर्जी, पर क्या जाने से पहले तुम एक बार और मुझसे स्पॉट फाइट कर सकते हो? मैं पहले से ज्यादा ताकतवर हो चुका हूँ, मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगा। वो बताता है कि उसने यू हाओ से लड़ने के लिए बहुत ज्यादा ट्रेनिंग की है और अब ऐसा कहते हुए वो यू हाओ के सामने हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता है एक आखिरी स्वॉर्ड बैटल के लिए। अब यू हाओ कहता है कि ठीक है, मुझे इस चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम जरूर लड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ नहीं, क्योंकि इससे बाकियों को प्रॉब्लम होगी। अब इसी वजह से वो सन एंड मून एकेडमी के पास के ही एक बैम्बू फॉरेस्ट में चले जाते हैं। यहाँ पर आने के बाद अभी वो दोनों आमने सामने थे। अब एक दूसरे को बूट डाउन करने के बाद यहाँ सबसे पहले जियूशन अपनी सोल रिंग्स को एक्टिवेट करता है। यहाँ यू हाओ अभी उसके अटैक के लिए तैयार था और पूरे कंसंट्रेशन से देख रहा था कि वो कब हमला करेगा, लेकिन जैसे ही जियूशन हमला करता है तो यू हाओ इस चीज को नोटिस ही नहीं कर पाता, क्योंकि जियूशन की स्पीड पहले के मुकाबले बहुत ज्यादा तेज हो चुकी है। जियूशन कब उसके पीछे आ जाता है ये चीज यू हाओ को पता ही नहीं चलती। वैसे तभी जियूशन उसकी तरफ अपनी तलवार चला देता है। हालांकि यू हाओ तलवार को अपनी तरफ आते हुए देख तो रहा था, पर वो सामने से ना हटते हुए बस स्माइल करता है। वैसे असल में वो अभी यहाँ अपने सोल स्पेस से आइस एम्परर्स स्वॉर्ड को बाहर निकाल रहा था और स्वॉर्ड के बाहर आते ही वो अब असली जियूशन पर हमला कर देता है, जो देख जियूशन हैरान था, क्योंकि उसे लगा नहीं था कि यू हाओ उसके आफ्टर इफेक्ट्स को समझ पाएगा। आफ्टर इफेक्ट टेक्निक एक स्पीड बेस्ड टेक्निक है जिसमें जियूशन ने अपनी स्पीड को मेंटेन करते हुए यू हाओ पर हमला किया था, जिस वजह से वो वहां नहीं था। लेकिन फिर भी यू हाओ को ऐसा लगा कि वो वहां है, लेकिन यू हाओ ने भी उतनी स्पीड को समझ लिया है, इसी वजह से वो भी इस तरह की टेक्निक का इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए वो जियूशन के हमले को समझते हुए पहले ही वहां से हट गया। वैसे इसके बाद अब उन दोनों में फिर से फाइट होना शुरू हो जाती है। ये फाइट बहुत ही ज्यादा स्पीड में हो रही थी और यहाँ जियूशन ने फिर से दो तीन बार और अपनी आफ्टर इफेक्ट टेक्निक का इस्तेमाल करने की कोशिश की थी, लेकिन यू हाओ हर बार उसकी इस टेक्निक को नाकाम करते जा रहा था, जिस वजह से जियूशन समझ आता है कि इस टेक्निक को यूज करने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए उसे स्वॉर्ड फाइट्स के मूव्स पर ध्यान देना पड़ रहा था। लेकिन यू हाओ की स्किल्स भी अब बहुत अच्छी हो चुकी हैं, साथ ही उसके पास आइस एम्परर की स्वॉर्ड भी है, जिस वजह से यू हाओ स्वॉर्ड फाइट जैसे क्लोज रेंज बैटल में भी लॉन्ग रेंज से फाइट कर पा रहा था। हालांकि ये लड़ाई लाइफ एंड डेथ बैटल जैसी नहीं थी और अभी इतनी देर तक लड़कर ही जियूशन ये चीज समझ चुका था कि वो अभी तक यू हाओ के लेवल का नहीं हुआ है, इस वजह से वो यहाँ अपनी तलवार को वापस अपने म्यान में रखते हुए कहता है कि इस बार भी ये फाइट तुम जीते, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा। हालांकि अभी यू हाओ उसकी तारीफ करते हुए कहता है कि तुमने भी पहले से बहुत ज्यादा ग्रोथ की है, मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि तुम पहले से बहुत ज्यादा ताकतवर हो चुके हो, क्योंकि अब तुम spiritual energy and soul energy को साथ में यूज करना जानते हो। बस इसके बाद अब वो दोनों ही वापस सन एंड मून अकेडमी लौट आए थे, जहाँ पर अभी वो एक दूसरे से बात कर रहे थे। इस बीच जियूशन यू हाओ से उसकी नई तलवार और साथ ही नई टेक्निक्स के बारे में पूछता है। वो कहता है कि तुमने पिछली बैटल में तो इनका इस्तेमाल नहीं किया था। इस पर यू हाओ कहता है कि हाँ, क्योंकि ये नई टेक्निक्स हैं, ये मैंने अभी-अभी सीखी हैं और अभी तक मैंने इन्हें मास्टर नहीं किया है। इस पर जियूशन कहता है कि तुमने अभी तक इन्हें मास्टर नहीं किया, लेकिन फिर भी तुम इनका इतना अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो कि तुमने मुझे हरा दिया। मैं जानता हूँ कि तुम बहुत ज्यादा ताकतवर हो। हालांकि यू हाओ कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, और जब तक हमारा बैटल पूरा नहीं हो जाता तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि हम दोनों में से ज्यादा ताकतवर कौन है। हालांकि जियूशन कहता है कि तुम कुछ भी कहो, पर मैं ये चीज समझ चुका हूँ कि हम दोनों की पावर लेवल में बहुत ज्यादा डिफरेंस है और तुम मुझसे बहुत ज्यादा ताकतवर हो। अगर हम कुछ देर और लड़ते तो तुम ही जीतते, लेकिन चिंता मत करो, ये बात मुझे डीमोटिवेट नहीं करती, बल्कि ये बात मुझे तुमसे लड़ने के लिए और ज्यादा उकसाती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम एक दिन फिर मिलेंगे और इस लड़ाई को पूरा करेंगे। इस पर यू हाओ कहता है कि हाँ, श्रेक एकेडमी में तुम्हारा हमेशा वेलकम रहेगा, तुम जब आना चाहो आ सकते हो और मुझे चैलेंज कर सकते हो। अब इसके बाद जियूशन यहाँ यू हाओ से फिर मिलेंगे कहकर वहां से चला जाता है। अभी उसके जाने के बाद यू हाओ कह रहा था कि सिर्फ तुम ही मुझे देखकर मोटिवेट नहीं हुए हो, तुमने भी मुझे प्रोग्रेस करने के लिए बहुत ज्यादा मोटिवेट किया है, इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया। वैसे अब तभी यू हाओ को याद आता है कि उसे तो टीचर जुआन से जाकर मिलना था, इसके लिए वो तुरंत वहां से निकल पड़ता है। हालांकि तभी हम नोटिस करते हैं कि अभी डीन वहां दूर से उसे ही देख रहे थे। वैसे अब सीन चेंज होकर यहाँ टीचर जुआन और यू हाओ के पास आता है। यू हाओ वहां पहुंच चुका था, साथ ही वो अपने साथ कुछ पेपर्स भी लेकर आया था जिसमें उसने अपने कुछ महीनों से चल रहे research और कुछ न्यू आइडियाज के बारे में लिखा है। अभी टीचर जुआन उन्हें देखकर बहुत इम्प्रेस थे। वो कहते हैं कि इनमें कोई भी गलती नहीं है, तुम सच में एक जीनियस हो। हालांकि वो अभी थोड़े दुखी थे। वो कहते हैं कि मुझे दुख है कि तुम कल वापस जा रहे हो, तुम्हारे जाने से मैं एक जीनियस स्टूडेंट को खो दूंगा। पर फिर यू हाओ उनके पास आते हुए कहता है कि मास्टर, आपने अभी तक मुझे जो कुछ भी सिखाया उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
मगर मैं अभी भी आपसे बहुत कुछ सीखना चाहता हूँ और अगर आप चाहो तो अभी भी ऐसा हो सकता है। ये सुनकर टीचर जुआन समझ आते हैं और कहने लगते हैं कि तुम अभी भी मुझे टैंग सेक्ट को ज्वाइन कराना चाहते हो। इस चीज पर यू हाउ कहता है कि हाँ, मैंने अभी तक वो ख्याल अपने दिमाग से नहीं निकाला और मैं आपका मन बदल कर ही रहूंगा। ये चीज मैंने तब डिसाइड की थी जब मैंने आपसे पहली बार हमारे सेक्ट को ज्वाइन करने को कहा था। वैसे वो ये भी बोलता है कि आपसे इस चीज के लिए हाँ करवाने के लिए मैं बहुत महीनों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैंने एक चीज भी बनाई है जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, लेकिन इसके लिए आपको मुझ पर भरोसा करना होगा। यू हाउ भी अभी मन में सोच रहा था कि आइस गॉडेस के आने की वजह से अब उसके पास इतनी मेंटल पावर आ चुकी है कि वो किसी को भी अपने सोल स्पेस की इमेज को दिखा सकता है। वैसे टीचर जुआन कहते हैं कि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम मुझे जो दिखाना चाहते हो दिखा सकते हो। जिसके बाद यू हाउ अपनी मेंटल एनर्जी रिलीज करता है और फिर टीचर जुआन उसके सोल स्पेस में आ जाते हैं। यहाँ वो अभी यू हाउ के बनाए हुए सोल गाइड वेपन को देख पा रहे थे। उसके ऑरा से उन्हें लग रहा था कि ये लेवल नाइन का सोल गाइड वेपन है, लेकिन ये इम्पॉसिबल था। वो कहते हैं कि नहीं, ये लेवल एट का है, लेकिन ये भी कैसे पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि वो जानते थे कि लेवल एट का सोल गाइड वेपन कितना ज्यादा पावरफुल होता है। यहाँ वापस से नॉर्मल होते हुए वो कह रहे थे कि एक लेवल एट का सोल गाइड वेपन पूरी सन एंड मून एकेडमी को डिस्ट्रॉय कर सकता है। अब यू हाउ उनसे पूछता है कि कहीं आपको ये फेक तो नहीं लगा, जिस पर टीचर जुआन कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, इस तरह की एनर्जी को क्रिएट कर पाना नामुमकिन सा है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये नकली था। हालांकि यू हाउ अभी मन में सोच रहा था कि अच्छा है कि टीचर जुआन को इस चीज के बारे में पता नहीं चला। वो हमें बताता है कि इसमें उसने अनडीड एनर्जी का इस्तेमाल किया था, जिस चीज को टीचर जुआन नहीं समझ पाए। वैसे भी अभी यू हाउ को कम से कम लेवल सेवेंटी पर आना होगा, तब जाकर वो इस सोल गाइड वेपन के इंस्क्रिप्शन को पूरा कर पाएगा। हालांकि अब टीचर जुआन कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, तुम तो अभी इतने कम लेवल पर हो, फिर तुमने इतना अच्छा सोल गाइड वेपन कैसे बनाया, और अगर सच में तुम इतने जीनियस हो तो तुम मेरे जैसे टीचर से क्या ही सीख सकते हो। इस पर यू हाउ कहता है कि ऐसा नहीं है, मैं भी ये चीज कभी नहीं कर पाता, लेकिन मैं ऐसा टैंग सेक्ट की वजह से कर पाया क्योंकि हमारे पास बहुत सारे हिडन वेपन्स हैं जिन्हें कंबाइन करने से बहुत ज्यादा पावरफुल वेपन्स क्रिएट किए जा सकते हैं। इस चीज पर टीचर जुआन कहते हैं कि तुमने आज सच में मुझे सरप्राइज कर दिया है, लेकिन मैं अभी भी तुमसे प्रॉमिस नहीं कर सकता कि मैं टैंग सेक्ट ज्वाइन करूंगा कि नहीं, लेकिन क्या तुम मुझे इस वेपन की कुछ नॉलेज दे सकते हो? मैं इसके बारे में और ज्यादा जानना चाहता हूँ। इस पर यू हाउ कहता है कि मैं आपके नेचर को अच्छी तरह से जानता हूँ, आपको सोल गाइड टूल से लगाव है और आप उनके बारे में हर एक चीज जानना चाहते हो और मुझे आप पर बिल्कुल भी शक नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि आप इस तरह के वेपन जो वॉर में दूसरों की जान ले वो क्रिएट नहीं करना चाहते।
आपका मेन मकसद है नॉर्मल पीपल्स की मदद करने के लिए सोल गाइडेंस टूल्स को क्रिएट करना। ये सुनकर टीचर जुआन हैरान थे, क्योंकि यू हाओ उन्हें अच्छी तरह से समझता है। अभी कुछ समय पहले का सीन दिखाया जाता है, जब टीचर जुआ एक एप्लीकेशन लेकर डीन के पास गए थे तो डीन ने उस एप्लीकेशन को लेने से मना कर दिया था। एप्लीकेशन में लिखा था कि टीचर जुआन यहाँ के एम्पायर के लोगों के लिए भी कुछ इस तरह के सोल गाइडेंस टूल को तैयार करना चाहते हैं, जो कि डेली लाइफ में उनकी हेल्प कर सके। लेकिन डीन का कहना है कि अभी नॉर्मल पीपल को इस तरह के सोल गाइडेंस टूल की जरूरत नहीं है। उनका मानना है कि वॉर के लिए सोल गाइडेंस टूल्स बनाने में टाइम की बचत है, क्योंकि इससे वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बन सकते हैं। ये सुनने के बाद टीचर जुआन ने अपना ड्रीम छोड़ दिया था और अभी इसी बात को याद करते हुए यहाँ वो यू हाओ से कहता है कि तुम गलत कह रहे हो, मैं तो सभी सोल मास्टर्स को और ज्यादा पावरफुल बनाना चाहता हूँ। मेरे सोल गाइडेंस टूल से उनकी पावर और ज्यादा बढ़ेगी, बस यही मेरा सपना है। लेकिन यू हाओ कहता है कि ऐसा नहीं है, आप जैसा कह रहे हो टैंग सेक्ट बिल्कुल उनसे उल्टा है। हम कभी पावरफुल को और ज्यादा पावरफुल बनाने पर फोकस नहीं करते, क्योंकि हमारी जरूरत तो कमजोर लोगों को ज्यादा है। अब इस चीज से टीचर जुआन थोड़ी सोच में पड़ गए थे। हालांकि वो कहते हैं कि मैं तुम्हें सोच कर बताऊंगा। इस पर यू हाओ कहता है कि आप आराम से सोच सकते हैं, हमारे टैंग सेक्ट के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले रहेंगे। वैसे इसके बाद अब सीन चेंज होता है और वहाँ डीन के पास आता है। यहाँ अभी वो है टीचर डीन से मिलने आया था। वो यहाँ आकर उनसे कहता है कि कल एग्रीमेंट खत्म हो रहा है, इसका मतलब शेक एकेडमी से आए स्टूडेंट्स कल वापस लौट जाएंगे। इस पर डीन कहते हैं कि ये तो अच्छी बात है, उन्हें जाने दो। वैसे भी सन एंड मून एकेडमी से बाहर निकलने के बाद उनके साथ जो भी होता है उस पर हमारी जिम्मेदारी नहीं है। साथ ही अभी वो यहाँ पर यू हाओ का नाम लेते हुए इविल स्माइल कर रहे थे, लेकिन अभी इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर खत्म होता है।